सुस्ती के संकेत है दुनिया भर के बाजारों से और आज आने वाले हैं अमेरिका में अहम महंगाई दर के आंकड़े। उससे पहले सीमित दायरे में कारोबार, भारतीय बाजारों में लगातार एक्शन है भरपूर। क्या आज फिर से मजबूत शुरुआत के बाद और आगे बढ़ेंगे या फिर रहेगा रेंज बाउंड कारोबार? और ऐसे में क्या हो आपकी स्ट्रेटेजी, इसी पर रहेगा खास फोकस। स्वागत है आप सबका Share Bazaar Live में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
नमस्कार, मैं हूं Deepanshu Bhandari. Mid week trading session है।
mid week आज मैं याद करके आया था, मैंने कहा दीप का मिड वीक सेशन आ चुका है, तो दीप हमारी फीलिंग वेरी नाइस।
<laughs> पहले आप पहले बोल देंगे, आ चुका है। हम्म, अब बहुत अच्छा सर।
तो एक्चुअली दो दिन ऐसा इस बार लगा नहीं कि थक गए हूँ काम करके, है ना?
मिड वीक तो हमेशा बेस्ट फीलिंग होती है। हो गया, निकल गए।
हाँ, मतलब थोड़ा मार्केट का मूड माहौल अच्छा होता तो थोड़ा काम ज़्यादा भी करना पड़े तो थकावट महसूस होती।
हाँ, अच्छा रहा,
अच्छा, बाय the वे, काम से याद आया, एक हमने बहुत इंटरेस्टिंग काम किया है आज, मिड कैप और स्मॉल कैप शेयरों पर बड़ी इंटरेस्टिंग रिसर्च बनाई है और कुछ डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आपके सामने हम अभी थोड़ी देर में रखेंगे।
हमारा मूड भी अच्छा हो जाता है। जी। हम्म, एब्सोल्युटली, बिल्कुल बात करेंगे उस पर। और आपके तो भरोसा रहा है मिड कैप स्मॉल कैप पर कुछ हफ्तों से, और वो क्या रंग लेकर आ रही है उस पर अनिल से चर्चा भी करेंगे।
अरे वही भरोसा है दीप, अभी भी वहीं पर है।
<laughs> भरोसा है।
तो अच्छा है, मतलब सबसे बढ़िया बात यह कि बड़े लंबे समय बाद लोगों को पैसा बनाने का वाकई में मौका मिल रहा है और थोड़े चेहरे पे मुस्कुराहट है, नहीं तो इंडेक्स कहीं चला जाए, लोग सोचते हैं हमारा क्या है, हमें तो कुछ मिला नहीं।
यस यस, हमारा क्या है पोर्टफोलियो में इस बार फर्क पड़ रहा है, हलचल हुई है।
हाँ, थोड़ी हलचल हुई, थोड़ी हलचल हुई। कल मुझे आ, किसी से मेरी बात हो रही थी तो बोले कि यही पोर्टफोलियो मेरा दिसंबर के अंत में चार परसेंट नीचे था, वो आज तीन परसेंट ऊपर हो गया है।
जी हाँ, अरे वाह, बहुत बढ़िया,
सो सात आठ परसेंट का ऑन एन एवरेज रिटर्न ठीक ठाक से पोर्टफोलियो में आया है।
ठीक ठाक है,
कुछ बेहतर पोर्टफोलियो तो वो दस परसेंट से ज़्यादा बढ़े, एब्सोल्युटली अगर जो लॉस में नहीं है तो पंद्रह पंद्रह परसेंट तक के भी रिटर्न देते हुए दिख रहे हैं।
बढ़ते हुए दिखा है।
तो अगर स, स, मतलब वो कहते हैं कि आपका शॉर्ट सिलेक्शन सही हो तो आप पैंतीस बॉल में पचासी रन बना सकते हैं, <laughs> है ना?
हम्म, जबरदस्त हिटिंग। मतलब 200 को तो अब भूल ही गए, 200 का टारगेट तो टेंशन ही नहीं दिलाता है लोगों को।
दीप, आपको इससे मैं एक चीज़ याद दिलाता हूँ, एक चीज़ बताता हूँ जो कल मैं बैठ के ये सोच रहा था, नया क्या होगा क्रिकेट में।
हम्म, जी हाँ, हाँ,
नया क्रिकेट में ये होगा कि जो जिस तरह से लोगों का धीरे धीरे इंटरेस्ट टेस्ट मैच से ख़त्म हुआ, वनडे पे आया, अब वनडे से ट्वेंटी ट्वेंटी पे आ रहा, अब है ना नेक्स्ट जो होगा वो वनडे मैचेस में 400 प्लस के स्कोर होंगे, क्योंकि पहले बीस पहले बीस ओवर वनडे में बैटिंग इस तरह से की जाएगी कि आप एक दो विकेट से ज़्यादा गंवाए नहीं, छः की रन रेट से रन बनाते रहें, लास्ट के तीस ओवर को आप ट्वेंटी ट्वेंटी की तरह खेलें, तो, तो वैसा होने लगेगा।
हाँ, हाँ, हम्म, हाँ, आ सकता है। हम्म, ट्वेंटी ट्वेंटी खेले, सही बात है,
तो कोई बड़ी बात नहीं है, अब साढ़े तीन सौ चार सौ, लेकिन सूर्य कुमार ओ हो हो रात को चमकने वाला एक ही सूर्य है <laughs> नहीं गजब मतलब।
नॉर्मल हो जाए। क्या जब फॉर्म में आते हैं तो जबरदस्त। हम्म,
और इसीलिए शुरुआत के तीन चार मैचेस में वो चले नहीं तो बहुत लोग ये सोचे थे, लेकिन 2022 के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी वो दुनिया के ऐसे ही नहीं बने।
जी, ऐसे ही नहीं बने थे बिल्कुल।
What a class. और कल एक्चुअली सूर्य कुमार यादव की इनिंग में एक चीज़ और छुप गई।
जी।
ग्लेन मैक्सवेल के अनऑर्थोडॉक्स शॉट्स, my God, एक जो सिक्स उन्होंने लगाया रिवर्स स्वीप, मतलब वो भी क्या प्लेयर है, आई मीन अनडाउटेडली।
हाँ, ग्लेन मैक्सवेल ने भी बढ़िया परफॉर्म करा, ज़बरदस्त,
मतलब कल तो जो दो शानदार बैटिंग देखने को मिली है, मज़ा ही आ गया।
अनडाउटेडली। एक ज़माने में जो आज सूर्य कुमार यादव है वो ग्लेन मैक्सवेल हुआ करते थे, दुनिया के सबसे डिस्ट्रक्टिव बैट्समैन थे वो,
डिस्ट्रक्टिव, बिल्कुल बिल्कुल, और दोनों ही कल अपने अपने हिसाब से अच्छा डिस्ट्रक्शन करते हुए दिखे, तो मज़ेदार क्रिकेट।
खेल रहे थे। एब्सोल्युटली मज़ा आया बिल्कुल,
दिल्ली में तो मुंबई में वानखेड़े में लोगों के कल मज़े ही हो गए एकदम, पैसा वसूल परफॉर्मेंस।
ज़बरदस्त। अच्छा, दो बड़ी टीम्स के बीच में बढ़िया मैच देखने को मिला और बड़ी रन चेज देखकर मज़ा भी आया। चलिए सर, फिर आज बताइए आज के ट्रिगर्स क्या दिख रहे हैं?
अमेरिका में सुस्ती के संकेत है, बड़े इवेंट के पहले अमेरिकी बाजार है खामोश सीमित दायरे में, और सीमित दायरा भी ऐसा कि सिर्फ डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज में डाउन है, दिन भर ट्रेड किया, उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। SGX Nifty बेहतर है, तैंतीस पॉइंट ऊपर है हमारे अपने संकेतों के दम पर, जो मैं आगे आपको विस्तार से बताऊंगा। डाउ फ्यूचर सपाट हल्के हरे निशान में तीस पॉइंट ऊपर आपको नजर आएंगे। कच्चे तेल में चौथे दिन लगातार धीमे धीमे बढ़ते सतहत्तर Dollar के आसपास, वही ये कहानी पचहत्तर Dollar के नीचे से कहीं से भी रिकवर होना शुरू करता है। और नतीजों के लिहाज से रहेगा भरपूर एक्शन। कल बाजार बंद होने के बाद तीन वायदा कारोबार की कंपनी के नतीजे आए हैं और आज भी नतीजों की है लिस्ट लंबी, जहां पर आपका रहेगा पूरा फोकस।
बिल्कुल, तो नतीजों पर तो पूरा फोकस है, स्टॉक्स पर पूरा फोकस है। जैसे अनिल जी ने कहा, मिड कैप स्मॉल कैप पर एक खास डिस्कशन भी आ रहा है आपके लिए। बट जो दो दिनों से ये Global Markets कंसोलिडेशन में चले गए हैं, जरा ये समझे सर, दो दिन पहले मंडे को 250 अंक की रेंज में 55 अंक गिरा डाउ, कल 150 अंक की रेंज में 55 अंक गिरा डाउ, और रेंज छोटी होती जा रही है। आ, सबकी नज़र बनी हुई है महंगाई के डेटा पर, उसी की वजह से आप ऐसा एक्शन देख रहे हैं सर?
दीप, कुछ नया और बड़ा ट्रिगर चाहिए अमेरिकी बाजारों को जो आते हुए दिख रहा है। और मजे की बात है कि कल वो ट्रिगर बन सकता था अमेरिकी बाजारों के लिए, लेकिन बना नहीं। कल बड़े छोटे से डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज में ट्रेड हुआ। अब आज महंगाई के आंकड़े आएंगे। महंगाई दर पाँच परसेंट रहने की उम्मीद है, लेकिन कोर इन्फ्लेशन, कोर महंगाई दर जो है उस पर ज़्यादा फोकस होता है और वो पाँच दशमलव छः प्रतिशत से पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत रहेगी। तो दो आंकड़ों पर नज़र रखनी है, क्या रिटेल महंगाई दर पाँच परसेंट आती है और कोर महंगाई दर क्या साढ़े पाँच परसेंट आती है।
हम्म,
इसके बेसिस पर आप आगे का एक्शन लेंगे। लेकिन कल एक फेड के अहम और वरिष्ठ सदस्य की तरफ से कुछ बड़े बयान आए थे।
यस यस सर।
आ, वो बयान बड़े हानिकारक हो सकते थे, घातक हो सकते थे, लेकिन ऐसा कुछ अमेरिकी बाजारों में नहीं हुआ। वो क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उसकी वजह यह है कि अमेरिका के बाजार आज के महंगाई के आंकड़े देखकर मन बनाएंगे। लेकिन जो कुछ उन्होंने कहा है विलियम्स साहब ने, उन्होंने कहा कि पहली चीज़ तो है कि बेरोजगारी और बढ़ेगी। अभी जो आप साढ़े तीन परसेंट के आसपास देख रहे हैं, इस बेरोजगारी को बढ़कर साढ़े चार परसेंट तक पहुंचना, यानी कि नौकरियों पर खतरा।
हम्म
दूसरा, उन्होंने कहा कि महंगाई का जो हमारा टारगेट है दो परसेंट का, उसी लक्ष्य पर हम टिके हुए हैं, लेकिन इसको आने में दो साल लगेंगे।
हम्म दो साल।
हाँ, मतलब पाँच से दो परसेंट तक पहुंचने में दो साल लगाएंगे, तीन परसेंट चले घटेंगे दो साल में, यानी कि उन्होंने बहुत लंबा समय दिया। और उनके बयानों का ये मतलब साफ है, मतलब क्या उन्होंने खुद नहीं कहा जरूरत पड़ने पर और ब्याज दरें बढ़ाई जाएंगी।
जी।
तो भाई साहब को शायद अंदाज़ा नहीं कि अमेरिका के बैंकों की हालत क्या ख़राब है वो, और इसलिए वो मीम्स बनते हैं ना अमेरिका पे, तो गलत नहीं बनते, सैंक्शन रशिया के बैंक पर लगाए डूबते आपके बैंक हैं, है ना।
एग्जैक्टली। हम्म हाँ, डूबते आपके बैंक।
तो वैसे ही है। सो खुद के बैंकों की हालत ख़राब है, लेकिन अब वही है कि मतलब आप किसी को है ना एक ही काम दो ना तो फिर वो उसी काम पे लगा रहता है, फिर उसको बोले मेरा क्या।
हम्म
सपोज मतलब आपकी जिम्मेदारी फॉर एग्जांपल होगी आपको खाली एक सुबह का शो करना है, फिर दिन भर में क्या चल रहा है मेरा क्या, वो वैसा हाल इन फेड वालों का हो गया है कि भाई मुझे तो महंगाई घटानी है, ग्रोथ, इन्फ्लेशन, रेसेशन, बैंक, मेरा क्या।
हम्म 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 करेक्ट, मेरा क्या,
<laughs> मतलब ये उस तरह के एटीट्यूड में बात करते हैं कि भाई मेरा काम तो महंगाई, मुझे इसी बात के पैसे मिलते हैं कि महंगाई कैसे कम में लेके आऊँ।
एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली
तो ये ये, ये चलता नहीं है, आपको पूरी पिक्चर देखनी होती है। महंगाई घटानी है, घटाने का तरीका है, घटाने की स्पेस है, रफ्तार है, किस स्पीड से आप ब्याज दरें बढ़ाएंगे, किस स्पीड से महंगाई नीचे आएगी। जब बढ़ रही थी तब तो नींद खुली नहीं कि इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, नौ परसेंट बढ़ गई तो धर धर धर, तो अब ठीक है, आप बढ़ वापस नीचे आप उसी स्पीड से लाना चाहते हो, ये संभव नहीं है ना, है ना।
करेक्ट करेक्ट। अब अब आ गए, ये संभव नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल।
चीज़ें खराब जल्दी हो सकती है, ठीक होने में तो टाइम लगता है ना भाई।
हम्म एब्सोल्युटली।
एक सिंपल सी चीज़ है, आप अचानक से बीमार हो, एक्सीडेंट हो गया, लग गई कुछ बीमार, वो तो अचानक हुआ, ठीक होने में तो टाइम लगेगा ना।
हम्म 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 टाइम लगेगा, बिल्कुल
वो एक दिन में थोड़े, क्यों मैं मैं तो जल्दी एकदम धड़ाम से गिरा, धड़ाम से ठीक हो जाऊं उठकर, ऐसा नहीं होता।
सही बात है, एग्जैक्टली।
तो ये चीज़ बेसिक अंडरस्टैंडिंग वाली जो चीज़ें हैं ना, वो कई बार मिस कर जाते हैं, क्योंकि आपका फोकस एक ही चीज़ पर होता है और फेड के ज़्यादातर सदस्यों का फोकस महंगाई पर है। सो आई थिंक इस बार भी आप देखें ना, पावेल साहब ने सीधा सीधा एक भी बार ये नहीं कहा कि बैंकों की समस्याओं से हमें कोई दिक्कत है, ये है वो, खाली महंगाई के भूत को भगाने में लगे हैं।
हम्म हम्म
तो देखते हैं अब कल, इसलिए कल के आंकड़े थोड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, आई मीन आज रात के आंकड़े थोड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
आ जाते रहेंगे।
अगर महंगाई का आंकड़ा थोड़ा ठीक ठाक नहीं आया, ख़राब आया, तो कल धुलाई पक्की है हम <laughs> हमारी, और आज उनकी रात को।
हम्म धुलाई पक्की है ना। हम्म
सो आंकड़े बहुत ज़रूरी है कि साढ़े पाँच परसेंट या इसके नीचे कोर के रहें और नॉर्मल महंगाई इधर पाँच परसेंट के आसपास। आज हम एक्सीडेंट बर्दाश्त नहीं कर सकते, समझो five point seven, five point eight आ जाते ही मैं कोर इन्फ्लेशन, या सवा पाँच परसेंट के आ जाते तो, तो फिर पिटाई हो जाएगी, पिटाई हो जाएगी जी।
प्रॉब्लम हो जाएगी। हम्म तो आज इन्फ्लेशन कम आना ज़रूरी है।
कम आना ज़रूरी है, कम से कम उम्मीद के मुताबिक तो रहे, वो ज़रूरी है।
ओके, उम्मीद, हाँ, उससे ख़राब ना हो।
हाँ, उससे ज़्यादा आया तो फिर दिक्कत हो जाएगी, क्योंकि है ना इनका एटीट्यूड साफ दिख रहा है कि उनको रेसेशन, नौकरियां, बैंकों की समस्याएं सेकेंडरी, ना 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 बाद में देखेंगे, पहले महंगाई।
गॉट it. हम्म जी सर। बैंक्स सब, हाँ, पहले महंगाई
तो आई थिंक ये इसलिए आज और इसीलिए इस बड़ी इवेंट के पहले अमेरिकी बाजार थोड़े सीमित दायरे में। अब इतने बयानों के बाद चाहिए क्यों नहीं गिरे, नहीं गिरने की दो वजह। एक, इन्होंने वो सब कुछ कहा जो पहले ही पावेल साहब डरा चुके हैं, तो नया कुछ डराया नहीं, बोले खराब लेकिन नया नहीं डराया।
कर चुके हैं जी।
और दूसरा ये कि जो डिसीजन फेड अगली मीटिंग में लेगा वो आज के महंगाई के आंकड़ों के दम पर लेगा, इसलिए मार्केट ने सोचा एक दिन और देख लेते हैं, एक दिन और देख लेते हैं, आज रात को डिसाइड करेंगे क्या करना है।
यस सर, थोड़ा टाइम है। हम्म
सो अमेरिका शांत है, न बड़ी तेजी न बड़ी, आज के डेटा भाई साहब जल्द शांति से निकल जाए बस।
ठीक है सर, शांति रहे, बिल्कुल सर, शांति रहे, बस उतना ही हमें चाहिए।
अच्छा, ये बताइए सर, हमारे बाजार में तो हम देख रहे हैं एक्शन वैसे अच्छा हुआ, स्टॉक स्पेसिफिक मूव है, थोड़ा दो तीन दिनों से हम भी कंसोलिडेशन, पहले एक बार इंडेक्स लेवल पर आपकी राय लेना चाहूँगा। ये कल एकदम फ्लैट Nifty और Sensex तो एक दो पॉइंट ऊपर नीचे हुए हैं, बैंक Nifty भी थोड़ा हल्का सा ही, मतलब बैंक Nifty की रेंज देखें तो कुछ ज़्यादा नहीं है। हम भी फिर इसी कंसोलिडेशन में आ रहे हैं इंडेक्स लेवल।
हमने कल ही संकेत दे दिए दीप थोड़ा बहुत, और अगर हम मैं ये कहूँ कि हमारे संकेतों से अमेरिका ने संकेत लिए तो गलत नहीं होगा, क्योंकि कल हमारे बाजार मजबूत खुलकर थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग दिखाकर सेम लेवल पर बंद हो गए।
हम्म हम्म हम्म
बैंक Nifty जरूर पचासी अंक, पचासी अंक बैंक Nifty पर कोई खास होता नहीं है, Nifty एक अंक ऊपर, Sensex दो अंक नीचे, तो थोड़ा सा सुस्ती का संकेत हम भी दे रहे हैं, लेकिन हमारा डायरेक्शन क्लियर है, डायरेक्शन तेजी की तरफ है, स्ट्रेटेजी क्लियर है बाय ऑन डिप्स की, ये अभी तक काम कर रही है और इसके काम करने में कोई बदलाव है नहीं, और तब तक बदलाव नहीं होगा जब तक Nifty 18,000 के नीचे ट्रेड करना शुरू ना करे।
हम्म हम्म okay ओके hmm
अठारह हज़ार सात दिनों से आप अठारह हज़ार के ऊपर क्लोजिंग दे रहे हैं पिछले सात ट्रेडिंग सेशन से, तो सात, इसलिए आपका अठारह हज़ार बेस हो गया।
yes sir.
बैंक Nifty तैंतालीस हज़ार बेस है पिछले सात दिनों में, सिर्फ एक दिन छोड़ दीजिए वो पैनिक वाला जो था एचडीएफसी बैंक वाला, अदरवाइज सात में से छः दिनों तक आपने भी बैंक Nifty पे तैंतालीस हज़ार के ऊपर की ही क्लोजिंग दी है।
हाँ करेक्ट सर। हम्म
सो अल्टीमेटली क्लोजिंग आपको, और मैं उस उस दिन को एक एक्सेप्शनल दिन मानता हूँ, ठीक है, आठ में से सात दिन आप तैंतालीस हज़ार पर बंद हुए, सो आठ में से सात दिन एक तरह से उस एक्सेप्शनल दिन को हटा दें तो जब तक तैंतालीस हज़ार के ऊपर बैंक Nifty बंद हो रहा है, जब तक अठारह हज़ार के ऊपर Nifty बंद हो रहा है, तब तक बहुत चिंता की जरूरत तो नहीं है।
जी। जी। हम्म हम्म गॉट it.
अब तैंतालीस हज़ार थोड़ा सा Nifty पे, बैंक Nifty पर नज़दीक आ जाता है, दो सौ पॉइंट का ही क्वेश्चन है और ढाई सौ पॉइंट का क्वेश्चन आपके Nifty में है, तो जाहिर सी बात है Nifty का क्वेश्चन आपके थोड़ा सा ज़्यादा है, और वो है भी, Nifty थोड़ा सा बेहतर दिख रहा है। इसकी एक वजह और भी है कि बैंक Nifty में एक इंजन है ना काम कम कर रहा है, वो है सरकारी बैंकों का।
हम्म कौन सा? हाँ।
नतीजों के बाद सरकारी बैंकों में वो जोश नहीं आ रहा है जो नतीजों के पहले का था, करेक्ट।
हम्म
तो रिजल्ट के बाद वो भाग नहीं रहे जो रिजल्ट के पहले भाग रहे थे।
समझ गया समझ गया।
तो सेम प्राइवेट बैंक्स में भी यही हुआ दीप, आपने देखा आईसीआईसीआई ले लो, एक्सिस ले लो, जो बैंक ले लो, रिजल्ट के बाद कोई चला ही नहीं।
हम्म करेक्ट सर। हम्म
सो बैंक्स में एक चीज़ साफ दिख रही है कि रिजल्ट के पहले चलने के चल चुके हैं, रिजल्ट के बाद नहीं चल रहे हैं, और काफ़ी लोग अब इस बात को ज़्यादा डिस्कशन कर रहे हैं कि मार्जिन्स हैं जो भी निम्स आ रहे हैं, नेट इंटरेस्ट मार्जिन्स बैंक्स के, वो इस क्वार्टर में टॉप आउट हो गए हो गए तो ठीक, नहीं तो अगले क्वार्टर में यानी कि पहली तिमाही के जो नतीजे आएंगे वहाँ पर निम्स टॉप आउट कर देंगे। सो इसलिए अब बैंक्स में कूद कूद कर चढ़ चढ़ कर खरीदारी नहीं आ रही अच्छे नतीजों के बावजूद।
गॉट it.
तो थोड़ा सा जो तीन महीने छः महीने आगे का व्यू लेकर चल रहे हैं वो थोड़ा सावधान है, क्योंकि अब आपके अगर मार्जिन्स नहीं बढ़ेंगे या मार्जिन्स टॉप आउट हो गए तो फिर आपको स्ट्रॉन्ग लोन ग्रोथ चाहिए,
हाँ हम्म हम्म जी हम्म स्ट्रॉन्ग लोन ग्रोथ चाहिए एग्जैक्टली।
स्ट्रॉन्ग लोन ग्रोथ है, आप भरपाई कहाँ करेंगे, करेक्ट।
हम्म हम्म
मार्जिन्स नहीं बढ़े, सिर्फ दो तरह से कमाई करते हैं, एक तो आप लोन ज़्यादा दे दो और एक जो लोन दे रहे हो उस पर आप ज़्यादा कमाई करो ब्याज की।
राइट
तो जब ब्याज की कमाई अब आपके लगभग हायर लेवल पर आ गई कि भाई इससे बढ़ना मुश्किल है, तो फिर आप ज़्यादा लोन दो।
हम्म
अब वो ज़्यादा लोन देंगे नहीं देंगे ये इस तिमाही के नतीजों में पता चलेगा। इसलिए थोड़े से बैंक्स, कई लोग परेशान भी हो रहे हैं, अरे बैंक्स बढ़ क्यों नहीं रहे, नंबर तो अच्छे आ रहे हैं।
करेक्ट।
तो नहीं बढ़ने का कारण ये कि कहीं कहीं थोड़ा बाजार में ये माहौल है कि शायद निम्स इनके हाईएस्ट लेवल पर पहुंचे।
हम्म
एनीवे, तो हमारे बाजारों का जहाँ तक सवाल है दीप, अपने दोनों लेवल पर फोकस करना है। जब तक इसके ऊपर बंद हो रहा है टेंशन की बात नहीं है, कोई नहीं। और Nifty में तो क्लियर कट बहुत स्ट्रॉन्ग अभी भी ब्रेकआउट सिग्नल है ही।
हम्म
जो हमारा लाइफ टाइम हाई की तरफ जाने का लक्ष्य है वो बरकरार है। अगर लेवल्स के हिसाब से कोई नेगेटिव संकेत आएगा तो इसी स्क्रीन पर आएगा, यहीं आएगा, किसी न किसी रीजन से आएगा, तो हम देखेंगे। जब तक ऐसा कोई लेवल, इंपॉर्टेंट लेवल तोड़कर Nifty नीचे बंद नहीं होता अठारह हज़ार के नीचे, तब तक आप मूड माहौल पॉजिटिव साइड पर रखिए,
पॉजिटिव रखिए, कोई परेशानी नहीं। ठीक है सर। अच्छा, तो पॉजिटिव मूड की बात करी तो चलिए अच्छी चीज़ की भी थोड़ी बात कर ली जाए। आ, कुछ हफ्तों से आप कह ही रहे हैं एक्शन इंडेक्स में आए ना आए, मार्केट की रिकवरी तो आएगी, बट आपको मिड कैप स्मॉल कैप में भरोसा रखना है। यहाँ पर बड़ी तेज़ी आ रही है और वो हम देख भी रहे हैं पिछले एक महीने में ज़बरदस्त एक्शन यहाँ पर दिखा है सर।
जी बिल्कुल। तो दीप, कुछ डेटा हमने निकाले हैं।
हम्म
छः अप्रैल को आरबीआई ने दी थी क्रेडिट पॉलिसी, और इस छः अप्रैल की पॉलिसी में आरबीआई ने ब्याज दरें बढ़ाना रोक दिया था।
हम्म हम्म
तब से लेकर कल तक इक्कीस ट्रेडिंग सेशन हुए हैं, लगभग लगभग एक महीना समझ लीजिए।
हम्म यस हम्म
छः अप्रैल से आप क्या दस महीने, नौ दस महीने है ना, एक महीना समझ लीजिए, ठीक है, या पाँच हफ्ते समझ लीजिए, जो आपको समझना हो।
हम्म
पिछले इक्कीस ट्रेडिंग सेशन में स्मॉल कैप इंडेक्स सिर्फ तीन बार नीचे बंद हुआ है नेगेटिव, सिर्फ तीन दिन नेगेटिव बंद हुआ है।
सिर्फ तीन बार, हाँ।
और मिड कैप इंडेक्स कल का गिन के चा, चार बार, कल का भी एकदम फ्लैट था, और मिड कैप इंडेक्स दो बार तो पॉइंट जीरो नाइन जीरो नाइन में यानी कि लगभग नहीं के बराबर। सो बेसिकली दो दो दिन से ज़्यादा की नेगेटिव क्लोजिंग आपको स्मॉल कैप और मिड कैप इंडेक्स में मिली ही नहीं।
हम्म गॉट it.
ये ताकत है ब्रॉडर मार्केट की।
हम्म
आप देखिए, ये डेटा मैं इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए कि किस तरह की तेजी हुई है। सात परसेंट की तेजी स्मॉल कैप इंडेक्स ने दिखाई, आठ परसेंट की तेजी सिर्फ इक्कीस ट्रेडिंग सेशन में आई है।
इक्कीस ट्रेडिंग ज़बरदस्त।
हाँ, और ऑन एन एवरेज Nifty के स्मॉल कैप इंडेक्स में पचास स्टॉक ऐसे हैं जो पंद्रह परसेंट से ज़्यादा बढ़े हैं, और मिड कैप इंडेक्स में बीस स्टॉक ऐसे हैं जो पंद्रह परसेंट से ज़्यादा एक महीने में डबल इंडेक्स के मुकाबले में डबल रिटर्न दिए।
हम्म
तो और पॉजिटिव रिटर्न देने वाले इन इनमें पचासी परसेंट स्टॉक है। यानी कि अगर आपके पास एकदम ही कचरा नहीं है तो आपका हर स्टॉक पिछले इक्कीस ट्रेडिंग सेशन में मिड कैप और स्मॉल कैप इंडेक्स में शामिल होने वाला बढ़ा है।
हम्म हम्म
ये ब्रॉडर मार्केट की ताकत दिखा रहा है, ये पार्टिसिपेशन आता हुआ दिख रहा है फंड्स की तरफ से भी, और ग्रेजुअली अब रिटेल इन्वेस्टर्स भी आ रहे हैं।
राइट। हम्म
सो आई थिंक जो हम पॉलिसी से जस्ट पहले और पॉलिसी के बाद जो हम बात कर रहे थे कि क्यों मिड कैप शेयरों का समय है, क्यों स्मॉल कैप शेयरों का समय है, क्यों वहाँ पर पैसा लगाना चाहिए। आप देखिए, एक महीने में इंडेक्स आठ परसेंट रिटर्न,
हम्म ज़बरदस्त, बहुत बढ़िया रिटर्न, बढ़िया रिटर्न है, साल के रिटर्न होते हैं ये तो।
बहुत बड़ा रिटर्न था। आठ परसेंट रिटर्न किसी भी लिहाज से कम नहीं होता, साल साल भर में नहीं मिलते, करेक्ट।
हाँ एग्जैक्टली।
इक्कीस ट्रेडिंग सेशन, और सोचिए ये तो डेटा के हिसाब से चार और तीन नेगेटिव क्लोज है, लेकिन अगर खाली मार्जिनल क्लोज को, अब जैसे कल कल Nifty आपका Sensex दो पॉइंट नीचे बंद हुआ, नाम के लिए तो नेगेटिव है ना, लेकिन नेगेटिव है क्या, करेक्ट।
हम्म हम्म हाँ, नाम के लिए नेगेटिव है। हम्म एग्जैक्टली, दो दो दिन ही नीचे बंद हुआ है।
उस हिसाब से देखें तो दो दो दिन ही नीचे बंद हुए, ढंग का कोई करेक्शन ही नहीं आया।
एग्जैक्टली, नहीं आया।
इसलिए हर रोज मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आपको, ताकि इसलिए ये नहीं होना चाहिए कि खाली मुझे पसंद है इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ और आपको लगा अच्छा अनिल जी तो आजकल बुलिश है वहाँ ठीक है मिड कैप समझ।
हम्म हम्म एग्जैक्टली।
आप डेटा देखो, जिस दिन से जब से हम बोल रहे हैं तब से डेटा देखो, और इसलिए बोल रहे हैं कि डरो मत, घबराओ मत।
हम्म
ए, एक अब एक आध दो दिन कभी नेगेटिव होगा, ऐसा नहीं कि नहीं होगा, अब रोज थोड़ी ऐसा पॉजिटिव चल सकता है, लेकिन अब आठ परसेंट आपके एक महीने में रिटर्न आने के बाद नेचुरली आप थोड़े स्टॉक स्पेसिफिक और ज़्यादा सेलेक्टिव होना पड़ेगा।
हो सकता है, वो हर बार हो नहीं हो। एग्जैक्टली। हम्म
शुरुआत में क्या होता है, आप कुछ भी खरीदो पैसा बन जाता है।
करेक्ट।
जैसे जैसे तेजी बढ़ती है, सोलह आठ सौ पे आपने कुछ भी लिया पैसा बन गया, अठारह दो सौ पे कुछ भी लोगे तो पैसा बनेगा।
हम्म बन गया। नहीं, यस।
आपको खुद को जवाब पता है कि ना, जितना आप ऊपर के लेवल पे एंट्री करोगे उतना आपको चूजी, सेलेक्टिव, अच्छे शेयरों को चुनना यह बहुत ज़रूरी है।
हम्म सिलेक्टिव होना पड़ेगा। हम्म करेक्ट।
सो, अब खाली आपका सिलेक्शन प्रोसेस जो है उसको थोड़ा टाइट कर लीजिए।
हम्म
कौन सा शेयर फंडामेंटली ठीक है, कहाँ अभी तक चाल नहीं हुई है, कहाँ अभी ट्रिगर है, वो आपको पैसा बनाएगा।
हम्म
पैसा तो अब भी बनेगा, अब भी बनेगा, अब भी बनेगा, लेकिन थोड़ा सेलेक्टिव।
अब भी बनेगा,
ये बताने के पीछे रीजन दो हैं, एक ताकि आपका कॉन्फिडेंस बने कि किस तरह की परफॉर्मेंस आई है, दूसरा आगे चलते हुए करनी है तेजी लेकिन ध्यान से, अनाप शनाप नहीं, क्योंकि आप इतना ऊपर पहले से ही आ चुके हैं।
ध्यान से, गॉट।
ये जान रहे एटी फाइव परसेंट आपके मिड कैप और small cap index positive return अगर दे चुके हैं तो फिर आपको ध्यान में होना चाहिए कि अब लेंगे लेकिन समझ कर लेंगे।
हम्म अभी भी मौका है, आप कह रहे हैं, वो समझदारी से करना है।
हंड्रेड परसेंट है, उसमें तो कहीं दो राय ही नहीं है।
हाँ हम्म
मतलब ये डेटा बताने के पीछे ये मत समझना कि मतलब तेजी खत्म हो गई ना।
हाँ राइट,
और आपको तीन चार दिन पहले भी दीप मैंने यही कहा था कि हफ्ते भर पहले कि जो अगर आपकी सही एंट्री हो गई है तो मोटा पैसा बना के निकलो।
छोड़ना नहीं है। हम्म
दूसरी चीज, अगर पुराने शेयर पार्किंग करके पड़े हुए हैं आपके पास में, भाव आ रहे हैं तो ऐसे ही मत भाग जाओ कि भाव आया भागूं, थोड़ा और पैसा बनाने की सोचो, बन सकता है, करेक्ट।
हम्म और बस सकता हम्म मौका है अभी।
सो वो सोच समझ के डिसीजन लो, हड़बड़ी में मत लो, पैसा बनेगा, पेशेंस, डायरेक्शन प्रॉपर करके रखिए।
गॉट इट सर, ठीक है, चलिए ये हाँ
और मैं बार बार इसलिए कहता हूँ दीप कि ऐसे मौके ना रोज़ नहीं आते दीप, ऐसी ऐसी तेजी mid cap small cap index की बार बार नहीं बनती।
यस। हम्म
अगर आप उसको मिस कर जाओगे ना, ये महीने दो महीने हफ्ते चार दो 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 चार छः हफ्ते की जो तेजी बनती है ना, अगर उसको आपने मिस कर दिया तो फिर साल भर क्या करोगे?
हम्म हम्म
साल भर तो पार्किंग ही होनी है ना।
हम्म।
साल में आठ दस महीने तो पार्किंग ही रहती है, लेके बैठे रहो, सेकते रहो। लेकिन ये दो महीने जब काम के होते हैं ना, महीने दो महीने जो काम के तो उसमें अगर आपने काम कर लिया और ढंग से कर लिया तो आपका साल भर का कोटा पूरा हो जाता है।
निकल जाएगा। बिल्कुल ठीक है सर, तो चलिए ये है आपके लिए इंपॉर्टेंट डिस्कशन आज का। भरोसा मिड कैप स्मॉल कैप्स में अभी भी बरकरार है और मौके अभी भी दिखेंगे आपको। आइए सर, आज का सेटअप फिर समझाएं, क्या कह रही है आज की स्ट्रेटजी?
ग्लोबल संकेत न्यूट्रल साइड पर हैं। एफआईएस के संकेत और घरेलू फंड्स के संकेत आमतौर पर कम दिखते हैं, दोनों हैं पॉजिटिव साइड पर। वायदा कारोबार के संकेत हैं न्यूट्रल और सेंटीमेंट ट्रेंड है पॉजिटिव, नेगेटिव कुछ भी नहीं, चार पॉजिटिव आपके सामने, दो है न्यूट्रल। अठारह दो सौ, अठारह दो सौ पचास Nifty पर पहला सपोर्ट रेंज आज के लिए ये बनेगा। इसके ठीक नीचे अठारह एक सौ, एक सौ पचास स्ट्रॉन्ग बाय जोन है, अगर इस रेंज में आए तो तुरंत प्रभाव से करनी है खरीदारी। ऊपरी स्तरों पर अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार तीन सौ पचास ये हल्की फुल्की रुकावट की जगह, कल का हाई भी लगभग वहीं पर है, पार करके निकले तो चार सौ, चार सौ पचास तक जाने की कोशिश Nifty की हो सकती है। लेवल्स बड़े आसानी से आराम से निकल कर आए हैं। बैंक Nifty तैंतालीस हज़ार, तैंतालीस हज़ार एक सौ पच्चीस, कल का लो जो एक सौ पच्चीस का है, ये आपका पहला सपोर्ट जोन है। इसके नीचे जाने की संभावना कम है, लेकिन अगर गए तो बयालीस छः सौ पचहत्तर, बयालीस आठ सौ पच्चीस मजबूत खरीदारी की जगह बनकर आती है। उस रेंज में आए तो आपको डेफिनेटली खरीदना है। ऊपर की तरफ तैंतालीस तीन सौ पचास, तैंतालीस पाँच सौ हल्की फुल्की रुकावट की जगह पार करके टिके निकले तो तैंतालीस पाँच सौ पचहत्तर से तैंतालीस सात सौ पच्चीस ये वो रेंज है जहाँ पर आपको प्रॉफिट बुकिंग, शॉर्ट और तेजी की पोजीशन सब कुछ कम करना चाहिए। अब आइए इन एफ I S की तरफ से इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन एक परसेंट घटी है, अड़तालीस परसेंट कंफर्टेबल है। Nifty का पुट कॉल रेशियो एक दस से एक आया, अच्छी बात है। बैंक Nifty का तो पॉइंट सेवन फोर पर और अच्छी बात है।
और ज़्यादा हल्का हो गया।
विक्स अनचेंज है, कोई खास बदलाव नहीं है।
ठीक है सर, मौजूदा पोजीशन के स्टॉप लॉस?
अठारह हज़ार पचास ये इंट्राडे क्लोजिंग सही बुकिश स्टॉप लॉस तो यही निकल कर आता है। अगर किसी को छोटा रखना है इंट्राडे तो अठारह दो सौ का रख सकता है, बट वैसे स्टॉप लॉस अठारह हज़ार पचास का है, क्लोजिंग बेसिस पे तो वही निकलता है दीप।
हम्म ओके
इंट्राडे किसी को छोटा रखना है तो अठारह दो सौ रख ले। बैंक Nifty एक ही है फोर्टी टू नाइन फिफ्टी, इंट्राडे और क्लोजिंग यही रखना है, इसमें कोई बदलाव नहीं होगा। बदलाव की जहाँ अनुमति है वहाँ मैंने बता दिया है, Nifty में कर सकते हैं।
ठीक है, शॉर्ट साइड
शॉर्ट साइड के स्टॉप लॉस में भी आप कोई बदलाव छेड़छाड़ नहीं करेंगे। सत्रह हज़ार अठारह हज़ार तीन सौ पचास ये आपके लिए, ना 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 अठारह तीन सौ पचास करिए इसको, तीन सौ नहीं, तीन सौ तो कल वाला था जो ट्रिगर हो गया, इंट्राडे वाला, क्लोजिंग नहीं।
हो गया क्लोजिंग।
सो आज अठारह तीन सौ पचास है इंट्राडे और क्लोजिंग, ये स्टॉप लॉस आपके लिए। और बैंक Nifty का भी कल वाले ही रखेंगे, थोड़ा दूर है बैंक Nifty में, मुझे पता है साढ़े पाँच सौ पॉइंट दूर है, लेकिन तैंतालीस हज़ार सात सौ पचास यही स्टॉप लॉस ढंग का आपके लिए निकल कर आता है बैंक Nifty पर। बैंक Nifty में चाहे तो आप बदलाव कर सकते हैं, तैंतालीस पाँच सौ भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी हो तो, लेकिन मुझे लगता है तैंतालीस सात सौ पचास शॉर्ट साइड पर ये ठीक रहेगा आपके लिए स्टॉप लॉस।
बेटर है। वैसे कुछ तो है, पाँच सौ भी करें तो भी ठीक ठाक क्वेश्चन है,
हाँ कुछ नहीं, क्योंकि एक्चुअली अब बैंक Nifty है ना पुराना हाई पार करे तैंतालीस सात सौ पचास सात सौ के पार निकले तो ही फ्रेश तेजी आएगी।
तब आएगा।
तो एक बार थोड़ा बैंक Nifty कंसोलिडेशन करने के मूड में दिख रहा है, सपोर्ट कम मिल रहा है, इसलिए मेरा ये मानना है कि थोड़ा बैंक Nifty में दूर का स्टॉप लॉस भी रखें तो दिक्कत नहीं।
गॉट इट सर. नई पोजीशंस आज की।
खरीदना है Nifty अठारह एक सौ पचास, अठारह दो सौ पच्चीस, आज इस रेंज में अगर आपको मौका मिलता है तो ज़रूर खरीदारी कीजिए। अठारह हज़ार पचास का स्टॉप लॉस लगाकर खरीदारी करें। टारगेट जो बनेंगे अठारह दो सौ पचास, दो सौ पचहत्तर और तीन सौ तीन छोटे टारगेट है, तीन सौ पचास, चार सौ बड़े टारगेट के लिए करनी है खरीदारी। जो लोग बेचना चाहते हैं तीन सौ पचास से मूड बनाएं, तीन सौ पचास से चार सौ पचास थोड़ी सी बड़ी रेंज है शॉर्ट करने के लिए Nifty में। अठारह हज़ार तीन सौ पचास, चार सौ, चार सौ पचास अलग अलग टुकड़ों में आप बेच सकते हैं। एग्रेसिव ट्रेडर्स के तौर पर बेचने की स्ट्रेटजी आपके सामने आएगी। स्टॉप लॉस होगा अठारह हज़ार पाँच सौ पच्चीस का, टारगेट जो बनेंगे अठारह हज़ार तीन सौ, दो सौ पचहत्तर और दो सौ पचास, ये तीन छोटे टारगेट हैं। दो सौ पचहत्तर, दो सौ पच्चीस और अठारह एक सौ पचास फाइनल टारगेट जिसके लिए करनी है आपको बिकवाली।
गॉट इट, ठीक है सर, दोनों हो गए।
दोनों की Nifty पे बेचने लेने की।
ठीक है, बैंक Nifty.
खरीदना है बयालीस हज़ार नौ सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ, लेकिन खरीदने की रेंज जो है वो तैंतालीस हज़ार, तैंतालीस हज़ार एक सौ पच्चीस की एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए।
हम्म जी
और एग्रेसिव ट्रेडर्स इसलिए कह रहा हूँ दीप, खरीदारी खरीदारी करने के लिहाज से, ताकि आप स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस बयालीस नौ सौ पचास का लगाएं। वो स्टॉप लॉस कट जाए तो छोड़ दीजिए।
ठीक है,
बयालीस हज़ार नौ सौ पचास का स्टॉप लॉस चलेगी। वही भी स्ट्रेटेजी जो आपके सामने आ रही है, तैंतालीस हज़ार, तैंतालीस हज़ार एक सौ पच्चीस इस रेंज में खरीदना है। तैंतालीस दो सौ, दो सौ पचहत्तर दो छोटे टारगेट हैं।
हम्म
तीन सौ पचास, चार सौ पच्चीस दो मीडियम टारगेट है। पाँच सौ, पाँच सौ पचहत्तर के फाइनल टारगेट के लिए बैंक Nifty में करनी है खरीदारी। ये आपके लिए बैंक Nifty में आपके सामने लेवल्स अभी आ जाएंगे खरीदारी करने के लिए आज से।
गॉट इट, ठीक है, बट आप दोनों के लिए अग्रेसिव ही है बैंक Nifty में।
हाँ, दोनों में एग्रेसिव, और इसलिए कि बैंक Nifty है ना दीप, तैंतालीस हज़ार, तैंतालीस हज़ार पाँच सौ की रेंज को ट्रेड कर रहा है। इस रेंज में से किसी भी तरफ एक तरफ बाहर निकला तो दो सौ पॉइंट की, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट की मूव के लिए तैयार हो सकता है। सो इस, इस, इसलिए आपको रेंज के लोअर एंड पर आप खरीद रहे हैं तो भी आपको स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ करना है।
राइट,
रेंज के हायर एंड पर आप बेच रहे हैं तो भी स्टॉप लॉस के साथ ही बेचना है। जो बेचने की राय है वो है तैंतालीस हज़ार चार सौ पच्चीस से लेकर तैंतालीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर। ये इंटरेस्टिंग है, जरूरी नहीं आप चार सौ पच्चीस पे बेचे बेचें, उस समय देखें कि डाउ फ्यूचर्स वगैरह का क्या हाल है, मूड माहौल कैसा है, और अगर ठीक लगे तो वहाँ से शुरू करें, नहीं तो पाँच सौ, पाँच सौ पचहत्तर की रेंज में बेचें। स्टॉप लॉस थोड़ा दूर है, फोर्टी थ्री सेवन फिफ्टी, तैंतालीस सात सौ पचास, जहाँ से आपको बड़ा ब्रेकआउट मिलेगा, वहाँ स्टॉप लॉस लगाना है। टारगेट जो बनेंगे forty three three fifty two seventy five, तैंतालीस तीन सौ पचास, तैंतालीस दो सौ पचहत्तर दो छोटे टारगेट है, तैंतालीस दो सौ और तैंतालीस एक सौ पच्चीस दो मीडियम टारगेट है, तैंतालीस हज़ार पचहत्तर और तैंतालीस हज़ार तक के फाइनल टारगेट के लिए करनी है बिकॉज. सो इस रेंज को ट्रेड करना है तो रेंज के हायर एंड पे तैंतालीस पाँच सौ के आसपास बेचना है, रेंज के लोअर एंड पे तैंतालीस हज़ार के आसपास लेना है। लेकिन दोनों ही इसीलिए मैंने एग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए कहा, खरीदारी की राय भी उसी लिहाज से और बेचने की भी।
गॉट इट. चलिए, तो ये है आपके लिए सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स आज की ट्रेड बनाने के लिए। देखते हैं आज कैसा मौका होता है। और जैसा अनिल जी का अग्रेसिव ट्रेडर्स के लिए दोनों तरफ का मौका है, और Nifty पर भी देखें तो सेलिंग के लिए अग्रेसिव ट्रेडर्स के पास मौका है। बस वही बात है, आपको लेवल्स फॉलो करके रिस्पेक्ट करने हैं। अच्छा, एक इंटरेस्टिंग चीज़ अनिल जी जो दो दिनों से हम देख रहे हैं, फंड्स की तो हम बात कर रहे हैं, एफ आई एस तो लगातार बढ़िया खरीदारी कर रहे हैं, बट दो दिनों से कैश में एफ आई एस और डी आई एस की लगातार आपको खरीदारी आती हुई दिख रही है। ये अच्छा आंकड़ा आते हुए दिखा है सर, ये।
बढ़िया है,
और रेयरली होता है कि आप देखें ऐसे दोनों साथ साथ खरीदे
दोनों साथ साथ खरीदे। हाँ, हालांकि घरेलू फंड का आंकड़ा छोटा है लेकिन फिर भी खरीदारी करना शुरू कर दिए और इसीलिए मैंने आज उनके नंबर्स भी पॉजिटिव साइड पर लिखे हैं।
है अब तो।
405 करोड़ की खरीदारी कैश मार्केट में लोकल फंड्स की है, 1942 करोड़ के एफ आई की है। कल के तो खरीदारी में काफ़ी कुछ योगदान मैनकाइंड फार्मा का भी रहा होगा दीप, जहाँ पर अच्छी तेजी और 1400 के आसपास की क्लोजिंग किसी भी लिहाज से बहुत बढ़िया कही जाएगी, तो वहाँ से खरीदारी का आंकड़ा आया है। ऑप्शंस में हल्की सी, सॉरी स्टॉक इंडेक्स फ्यूचर्स में हल्की सी 515 करोड़ की बिकवाली और स्टॉक फ्यूचर्स में 60 करोड़ की खरीदारी है। सो कैश मार्केट में दमदार खरीदारी के आंकड़े कल के सेशन में भी आए हैं एफ आई और लोकल फंड दोनों की तरफ से। वायदा कारोबार के डेटा 18,200, जब तक इसके ऊपर ट्रेड करें दिन के दौरान आप कमजोर है ही नहीं, तो पैंसठ पॉइंट का क्वेश्चन है आपको कमजोरी फील करने के पहले, तो जब तक पैंसठ पॉइंट नीचे तब तक तो टेंशन ही नहीं है, आप कमजोर है ही नहीं।
तब तक correct sir,
अठारह दो सौ से ही गिनना है और अठारह तीन सौ से और मजबूती गिनना है, क्योंकि अठारह दो सौ के पुट पर एक करोड़ शेयर है हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट, अठारह तीन सौ के कॉल पर एक करोड़ पाँच लाख शेयर है हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट। अठारह एक सौ के अठारह दो सौ के नीचे गए तो पचास पॉइंट नीचे अठारह एक सौ पचास सपोर्ट आ जाएगा। अठारह तीन सौ के ऊपर टिके तो अठारह तीन सौ पचास पचास पॉइंट ऊपर आपके लिए हल्की फुल्की रुकावट है। ये एफ एन ओ डेटा आपको बता रहे हैं। बड़ी और अच्छी और मजबूत तेजी अठारह तीन सौ पचास के ऊपर निकलने पर बनेगी कल का हाई क्रॉस करने के बाद। तब तक आपके लिए ब्रॉडली रेंज जो आज की रहेगी फिर वो अठारह दो सौ अठारह तीन सौ पचास की रेंज को आपको ट्रेड करना है। ये एफ एन ओ डेटा बता रहे हैं।
got it sir,
bank Nifty तैंतालीस हज़ार हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, तैंतालीस लाख शेयरों का भी शेयर भी तैंतालीस है, लेवल भी तैंतालीस हज़ार है हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट। तो तैंतालीस हज़ार के ऊपर जब तक है दो सौ पॉइंट आप कमज़ोर भी होते तो आप कोई टेंशन नहीं है। तैंतालीस पाँच सौ इसको पार करके टिकते हैं तो ही आप मजबूत है। तो एक चीज़ साफ दिख रही थी, तैंतालीस चार सौ तैंतालीस पाँच सौ की रेंज में कंजेशन जोन है, वहाँ एफ एन ओ में बैंक Nifty में कॉल राइटिंग काफ़ी होके रखी, तो तैंतालीस चार सौ तैंतालीस पाँच सौ के आसपास आता है, यानी कि आप दो सौ पॉइंट नीचे आए तो खरीदने का मन बना सकते हैं, दो सौ पॉइंट ऊपर आए तो वहाँ हल्की फुल्की प्रॉफिट बुकिंग करने का सोच सकते हैं। तो ऊपर में तैंतालीस पाँच चार सौ तैंतालीस पाँच सौ रुकावट का काम करेगा, नीचे में तैंतालीस हज़ार के आसपास सपोर्ट है। ये एफ एन ओ डेटा आपको बता रहे हैं।
गॉट इट. चलिए, ये है पूरा का पूरा डेटा का विश्लेषण। बैन लिस्ट भी अनिल जी एक्सपैंड हो रही है रोज। अब कैनरा बैंक भी एंटर हो गया जिसकी कल हम बात कर रहे थे। तो चार स्टॉक्स है बैन में, कैनरा बैंक फ्रेश एंट्री, साथ ही B H E L, G N F C और मणप्पुरम जो ऑलरेडी बैन में है। तो चार स्टॉक्स ये बैन के लिस्ट के हैं आपके लिए। आइए अब नतीजों की बात करते हैं, स्टॉक्स पर करते हैं फोकस, और पहले बिगुल अनिल जी के लिए स्टॉक ऑफ द डे का।
बताएं सर।
रेन इंडस्ट्रीज इसके फ्यूचर शॉर्ट करने की राय है और इसके इसका फ्यूचर मुझे ख़राब ही दिखता है। <laughs> दो वजह से, एक तो ये कि ये फ्यूचर्स में जून सीरीज इसका आखिरी है, जुलाई से बाहर भी हो जाएगा, लेकिन जिस तरह की परफॉर्मेंस आ रही है वो बहुत ही शॉकिंग है, डराने वाली है।
रेंड आउट, हाँ आखिरी है, यस,
आ, पहले मैं बता लेवल्स आपको दे दूं। रेन इंडस्ट्रीज अभी तक एफ एन ओ में है, शॉर्ट कर सकते हैं आप इसके फ्यूचर्स एक सौ बासठ रुपये पचास पैसे के स्टॉप लॉस के साथ, टारगेट एक सौ बावन, एक सौ उनचास, एक सौ चौवालीस। हर एक पैरामीटर पर आप घुमा फिरा पर कर आगे पीछे दाएं बाएं किसी भी लिहाज से देख लीजिए, बहुत ही घटिया परफॉर्मेंस है।
बेकार नंबर्स हैं बिल्कुल
मतलब इतनी कमज़ोर परफॉर्मेंस किसी कंपनी कैसे आ सकती है। रेवेन्यू एक ही चीज़ अच्छी है जो अठारह परसेंट बढ़कर आया है, लेकिन मज़े की बात है कि अगर अठारह परसेंट रेवेन्यू बढ़े और उसके बाद ऐसी परफॉर्मेंस आए, ईबीटा बत्तीस परसेंट नीचे, माय गॉड, प्रॉफिट बासठ परसेंट नीचे, मार्जिन्स अठारह परसेंट से दस परसेंट, मतलब इतनी ख़राब ऑपरेशनल परफॉर्मेंस है कि पूछो मत।
जी, बासठ परसेंट नीचे है, हम्म हाँ
और उसके ऊपर जिन लोगों के पास, अच्छा एक चीज़ सबसे बड़ी बात है कि अगर आप एक फंड मैनेजर हैं, आप ये नंबर्स देख के, पिछला क्वार्टर भी ख़राब था, ये क्वार्टर भी और ख़राब है, आप कैसे खरीदेंगे शेयर को?
हम्म हम्म
खरीदने का आपको जस्टिफाई नहीं कर सकते। इन्वेस्टमेंट कमेटी के पास प्रपोजल जाएंगे कि मैंने ढाई सौ रुपये में रेन खरीदा था, इसलिए मैं एक सौ पचास में एवरेज करना चाहता हूँ, वो ऐसे फेंक देगा कागज, बोले ढाई सौ में क्यों खरीदा पहले तो ये बता, है ना।
यस, सही बात है,
और डेढ़ सौ में खरीदे तो अब सिर्फ एक ही चीज़ हो सकती है कि स्टॉक ऑलरेडी ख़राब ही है, आ, मतलब आ, मेरे ख्याल से कल भी थोड़ा नीचे फ्लैट बंद हुआ था कल, तो हफ्ते भर में चार पर, चार परसेंट नीचे रहा है, तीन महीने में सात परसेंट नीचे रहा है, लगभग नौ परसेंट नीचे रहा है, तो ऐसा बहुत घटा भी नहीं है, बढ़ा तो है नहीं खैर।
हम्म
तो अब वो एक अलग चीज़ हो सकती है कि day, day to day basis पे थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए एक बार, बट मेरे ख्याल से नंबर तो बहुत किसी भी लिहाज से ख़राब है। कोई मतलब फंडामेंटल खरीदारी तो इसमें आ ही नहीं सकती। टेक्निकली कोई शॉर्ट कवरिंग आ जाए कर जाए तो एक अलग बात है। तो आ, और सबसे बड़ी बात यह कि अगले क्वार्टर में भी कोई मुझे रिलीफ के संकेत नहीं दिख रहे, क्योंकि रॉ मटेरियल कॉस्ट का जो इनका प्रेशर है वो अभी भी बरकरार है।
हम्म हम्म
सो अब जो पहली तिमाही के नंबर आएंगे वो भी ऐसे ही आएंगे।
करेक्ट,
सो परफॉर्मेंस सुधरेगी कब? और सुधरेगी तो एक आध क्वार्टर से तो आपका मूड बदलेगा नहीं, तो कम से कम दो तीन क्वार्टर, दो क्वार्टर तो आप कंपनी की परफॉर्मेंस कंटिन्यूसली देखना चाहते हैं।
हम्म
सो आई थिंक बहुत ही ख़राब नंबर से दी नहीं।
नहीं ना, मज़ा नहीं है।
और मुझे एक उसमें दूसरी दिक्कत एक और ये दिखती है कि फिर कहीं ऐसा नहीं, हालांकि डायरेक्टली मेटल कंपनी नहीं, लेकिन मेटल कंपनियों के लिए संकेत जरूर देता है, तो कहीं मेटल कंपनियों का हाल भी इसी तरह का बुरा ना हो।
हम्म हम्म
नंबर सब उनके आने अब शुरू हो रहे हैं, ये बैक बेंचर्स हैं, <laughs> यही रिजल्ट ख़राब करते हैं सबका।
राइट, हम्म करेक्ट,
एवरेज जो नीचे लाते हैं ना रिजल्ट सीजन की, वो लाने का काम इन लोगों का है।
यहीं से आती है। हम्म
सो I think Rain industries बहुत ही पुअर नंबर है, लेकिन जो भी आप ट्रेड लें स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ लें। स्टॉक मतलब नंबर्स पे इधर उधर कुछ भी हो जाता है, अगर वो चीज़ को छोड़ के देखा। अच्छा, चूँकि एफ एन ओ से बाहर निकल रहा है तो जो एफ एन ओ की पोजीशन भी अल्टीमेटली जून सीरीज में तो डिलीवरी लिखनी पड़ेगी जिन लोगों के पास, तो वो एक दूसरी समस्या है।
करेक्ट।
तो एक ये है। रहा सवाल रिजल्ट रिव्यू के हिसाब से दो स्टॉक मैंने लिए, दोनों बहुत ही स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस है।
हम्म
पहले स, आपका ल्यूपिन बहुत शानदार परफॉर्मेंस है, इसमें कोई डाउट ही नहीं कि हर एक पैरामीटर पर नंबर्स बहुत बढ़िया हैं।
हम्म
कामकाजी मुनाफा बढ़िया है, सेल्स ठीक है, कॉस्ट कंट्रोल में रखी है इन्होंने। लेकिन ये है कि स्टॉक के नंबर्स, स्टॉक ऑलरेडी अच्छा खासा एक्शन में रहा भी है, पाँच छः परसेंट ऑलरेडी तेजी हफ्ते भर में दिखा चुका है और कल भी दो परसेंट ऊपर था। अब आज इन नंबर्स के दम पर खुलेगा तो ऊपर, हाँ, और जहाँ ऊपर खुलेगा वहीं प्रॉफिट बुकिंग करनी है, अब लेना नहीं इसको।
खुलेगा ऊपर। हम्म अच्छा, हो गया जो होना था।
हाँ, ऊपर अभी अब आप इसको प्रॉफिट बुकिंग दो परसेंट ऊपर करते हैं, तीन परसेंट या पाँच परसेंट, ये मुझे नहीं पता, लेकिन गैप से खुलने के बाद अब आज लेना नहीं है, आज अब आपको प्रॉफिट बुक करना है।
हाँ, हम्म got it. Hmm
सो अल्टीमेटली तो आपको खुलने के बाद के एक्शन पे फोकस करना है। तो दो परसेंट की कल की तेजी के बाद अगर आज और मजबूत खुलता है, इसमें आज शाम को आ, कौन कॉल होगी मैनेजमेंट की तरफ से, तो अमेरिका का बिजनेस जो सब कंपनी के लिए चुनौती बना हुआ है उसको लेकर मैनेजमेंट क्या गाइडेंस देता है, तब आप कल क्लियर कट व्यू लीजिए अगर आपको खरीदना ही है तो। आज गैप से खुलने के बाद खरीदने की राय नहीं है।
got it.
Apollo tyres बहुत ही शानदार दमदार तगड़ी परफॉर्मेंस, और दीपा स्टॉक तीन सौ के पार है।
Apollo Tyres, hmm
और दो साल पहले मैं लगातार ये देखता था, डेढ़ साल पहले की बात होगी, हर रोज़ मैनेजमेंट की तरफ से अपोलो टायर में ख़रीदारी आती थी, सौ रुपये के आसपास, नब्बे रुपये के आसपास, एक सौ दस रुपये के आसपास मैनेजमेंट ओपन मार्केट से परचेज करता था।
yes,
पिछले एक साल में स्टॉक डबल हुआ है।
double हुआ।
ये अपोलो की दमदार परफॉर्मेंस है। और किसी भी लिहाज से आप देखें थोड़ा बहुत एक्सेप्शनल गेन है, फिर भी रेवेन्यू ठीक है, मार्जिन सोलह परसेंट के मेंटेन किए है। मेरे ख्याल से आ, कोई भी लिहाज से आप देखेंगे तो नंबर्स बहुत अच्छे हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि स्टॉक एक साल में डबल हुआ है, आ, तीन महीने में पंद्रह परसेंट चला हुआ है, तो ये स्टॉक भी चला हुआ है। आमतौर पर अपोलो टायर में मैंने ये देखा है कि रिजल्ट पर रिएक्शन दूसरी तरफ का आता है, तो आज यहाँ पर भी वही राय है कि ऊपर खुले तो लेना ही नहीं है।
हम्म
अब आज ये लेना नहीं है आपको, आज प्रॉफिट बुक करना है।
राइट,
लेने के लिए कभी अगले आगे कुछ बढ़िया मौका देगा।
मौके आते रहेंगे,
सो ऊपर में प्रॉफिट है तो प्रॉफिट बुक करिए, नहीं तो आपके लिए आया ही नहीं रिजल्ट, ये समझ लीजिए। ल्यूपिन में भी सेम ऐसा ही है, अगर आपके पास है तो ऊपर में प्रॉफिट बुक करिए, फ्रेश खरीदारी दोनों में नहीं करनी।
दोनों में नहीं है, ठीक है, बट पॉजिटिव नंबर्स हैं, नंबर्स अच्छे हैं, रिएक्शन अच्छा आएगा स्टॉक के हिसाब से।
नंबर बहुत बढ़िया है, नंबर्स तो शानदार है, नंबर्स में कोई समस्या नहीं है। एमआरएफ, अच्छा एक चीज़ और इंटरेस्टिंग है, ये अकेली कंपनी है जो एमआरएफ से बढ़िया मार्जिन देती है और बेस्ट मार्जिन है इंडस्ट्री में।
यस, हम्म हाँ, बेस्ट मार्जिन इंडस्ट्री है,
सो क्वालिटी के हिसाब से कोई क्वालिटी में तो कोई सवाल ही नहीं है कि नंबर्स किसी भी तरह, खाली ये कि चार परसेंट पाँच परसेंट चल जाए तो लेना है क्या आपको, वो वाला सवाल है।
एब्सोल्युटली। लेना नहीं है, हाई लेवल्स पे नहीं लेना, ठीक है सर,
हाँ बस वही है, चार पाँच परसेंट ऊपर है ना इन नंबर्स पे, ल्यूपिन हो चाहे अपोलो, शॉर्ट सेलर्स खरीदेगा।
हम्म गॉट इट,
जिसने शॉर्ट किया उसको काटना है, उसकी टेंशन है, आपकी नहीं।
आपकी नहीं है, गॉट इट। तो चलिए ये है आज के नतीजों का विश्लेषण। ऑफकोर्स रेन इंडस्ट्रीज पर तो stock of the day sell call आ ही रही है। आइए नतीजों के थोड़े और डिटेल्स ले लें, बाकी नतीजे और खबरों के बारे में भी जानें। हमारे साथ हैं नुपुर, अरमान और साथ ही आशीष। नुपुर मॉर्निंग, बताएं क्या कहना है आज के ट्रिगर्स और खबरें।
गुड मॉर्निंग। सबसे पहले है Nifty से आज डॉक्टर रेड्डीज और एल एन टी के नतीजे आने वाले, तो दोनों ही स्टॉक्स पे रहने वाली है नजर। एफ एन ओ की बात करें तो Bosch, Escorts, Godrej consumer product और गुजरात गैस के आज नतीजे आते दिखेंगे, तो ये सारे के सारे स्टॉक्स आज नतीजों के दम पर फोकस में रहेंगे। आंध्रा सीमेंट, जहाँ पे सागर सीमेंट के अधिग्रहण के बाद कंपनी के जो शेयर्स है वो आज लिस्ट हो जाएंगे, टी टू डी सेगमेंट में रहने वाले हैं दस दिन तक, तो यहाँ पर भी आपको रखनी है नज़र। गो फर्स्ट की जो इंसॉल्वेंसी की एप्लीकेशन थी उस पर आज एन सी एल टी का ऑर्डर आने वाला है साढ़े दस बजे, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट इवेंट है जहां पर रहेगी नज़र। एक्स डेट के चलते कोफोर्ज इंटरिम डिविडेंड है उन्नीस रुपये का, आपको आज एडजस्टमेंट दिखेगा स्टॉक प्राइस में, तो यहाँ पे रखेगा नज़र। एक्स डेट साथ ही साथ वेल्सपन इंडिया के बायबैक की भी है, टेंडर ऑफर के थ्रू एक सौ बीस के भाव पे करीबन डेढ़ करोड़ शेयर दिए जाएंगे, तो ये स्टॉक भी आज फोकस में रहने वाला है। आईपीओ चल रहा है नेक्सस सेलेक्ट ट्रस्ट रीट का, दूसरा दिन है आज। आईपीओ की साइज बत्तीस सौ करोड़ के आसपास है और सब्सक्राइब अभी तक पॉइंट टू सेवन टाइम्स हुआ है, तो यहाँ पर भी रहेगी नज़र।
ओके, कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स आपके लिए, नतीजों की करते हैं शुरुआत। मॉर्निंग अरमान, बताएं इंपॉर्टेंट नतीजे कौन से आए?
जी बिल्कुल, कई सारे नतीजे हैं जिसमें आप सबसे पहले बात करें नज़ारा टेक्नोलॉजी की बात करें तो आपको नतीजे ओवरऑल आपको कमज़ोर दिख रहे हैं। आय में लगभग आपको आठ परसेंट की गिरावट है, मार्जिन भी थोड़े कम हो गया है, नाइन पॉइंट सेवन परसेंट से गिरकर नाइन पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास आते हुए दिखे और मुनाफे में भी लगभग आपको चौरासी परसेंट के आसपास की जो है वहाँ पर गिरावट आती हुई दिखी है। लेटेंट व्यू यहाँ पर आप देखें आय लगभग तीन परसेंट के आसपास गिरकर आई है, मार्जिन जो है वो उनतीस परसेंट से गिरकर इक्कीस परसेंट पर आते हुए दिखे हैं और मुनाफे में भी अगर आप देखेंगे पैंतीस परसेंट की आपको गिरावट आती हुई दिखी है। केएसबी यहाँ पर बात करें आय लगभग सत्रह परसेंट बढ़ी है, मार्जिन तेरह परसेंट से गिरकर ग्यारह पॉइंट आठ परसेंट पर आते हुए दिखे हैं और मुनाफे अगर आप देखें मुनाफा लगभग फ्लैट ही रहा है, एक परसेंट के आसपास के वहाँ पे आपको बढ़त दिखी है। नुवोको विस्तास आय यहाँ पर आपको लगभग आपको मूवमेंट अच्छा दिख रहा है, लगभग उनतीस सौ तीस करोड़ से बढ़कर लगभग फ्लैट ही आया है। वहाँ पर आप बात करें मार्जिन जो है, मार्जिन यहाँ पर थोड़ी कट होती है, चौदह पॉइंट सेवन परसेंट से गिरकर तेरह परसेंट के आसपास जो है आते हुए दिखे हैं। और अगर आप मुनाफे की बात करें, मुनाफा जो है यहाँ पर लगभग उनतीस करोड़ का था जो दो सौ एक करोड़ पर आता हुआ दिखा है। पर अगर आप बात करें कि अगर आप इन दिस, इस क्वार्टर में अगर आप देखें तो लगभग एक एक्सेप्शनल लॉस भी था और डिफर्ड टैक्स है उसके चलते भी कई सारा एडजस्टमेंट्स हैं। शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया यहाँ पर नतीजे बढ़िया दिख रहे हैं, आय लगभग आठ परसेंट बढ़ी है, मार्जिन्स पच्चीस परसेंट से बढ़कर थर्टी टू पॉइंट सेवन तैंतीस परसेंट के आसपास जो है आते हुए दिखे हैं और मुनाफे में भी आपको अच्छी खासी बढ़त दिख रही है। हालांकि अगर आप जो टैक्स एक्सपेंस का एडजस्टमेंट है उसके चलते भी आपको मुनाफा बढ़ा हुआ दिख रहा है, पर आप उसको हटा दें तो भी नतीजे आपको ओवरऑल बढ़िया ही लग रहे हैं। बिरला कॉर्प यहाँ पर अगर आप देखें आय नौ परसेंट बढ़ी है, मार्जिन जो हैं वो ट्वेल्व पॉइंट टू परसेंट से गिरकर इलेवन पॉइंट वन परसेंट के आसपास आते हुए दिखे हैं। कैस्ट्रॉल इंडिया आय लगभग पाँच परसेंट बढ़ी है, मार्जिन्स यहाँ पर भी गिरकर आए हैं, ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन परसेंट से गिरकर ट्वेंटी टू पॉइंट एट परसेंट के आसपास आते हुए दिखे हैं।
गोदरेज एग्रोवेट यहाँ पर आय लगभग फ्लैट ही रही है, पर मार्जिन्स में आपको बड़ा कट दिखेगा। आठ परसेंट से गिरकर जो मार्जिन्स हैं वो थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट के आसपास जो है आते हुए दिखे हैं। और अंत में हेडसन एग्रो की बात करें तो नतीजों में आय लगभग दस परसेंट बढ़ी है, मार्जिन जो है यहाँ पर कटौती है नाइन पॉइंट एट परसेंट से गिरकर एट पॉइंट सेवन परसेंट के आसपास आते हुए दिखे हैं और मुनाफे में भी लगभग आपको सोलह परसेंट की कटौती दिखी।
ओके, तो ये है आपके लिए कुछ नंबर्स जहां पर रिएक्शन जरूर आएंगे आज। नुपुर, कुछ खबरें भी आपके पास, बताएं इनके बारे में।
बिल्कुल अच्छी खबर के साथ शुरुआत करते हैं आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर, जहां पर टोल कलेक्शन आते देखा है। अप्रैल के महीने का डेटा सामने आया, 19% की ग्रोथ यहां पे पिछले साल के कंपैरिजन में नजर आएगी। साथ ही साथ आईआरबी इनविट जहां पर 7% से टोल कलेक्शन बढ़ के आया पिछले साल के कंपैरिजन में, तो दोनों ही स्टॉक्स पे आज नजर रहने वाली है। स्पाइस जेट कंपनी के तीन लेनदार ने डीजीसीए से में अर्जी दी है, तीन एयरक्राफ्ट को डी रजिस्ट्रेशन करने के लिए ये अर्जी लगाई गई है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट खबर है स्पाइस जेट और एविएशन इंडस्ट्रीज़ के लिए, तो ये स्टॉक भी आज फोकस में रहने वाला है। एसआरएफ कल नतीजे भी आए थे और आज कम, आ, उसके बाद कंपनी का कहना है कि एल्यूमिनियम फॉइल की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी का, का जो कंपनी सेटअप लगाने वाली थी, पहले कंपनी ने कहा था कि उसकी लागत करीबन 425 करोड़ होगी, अब कंपनी ने उसकी लागत को बढ़ा दिया है, उसका एस्टिमेट 530 करोड़ अब कंपनी लेकर चल रही है, तो एसआरएफ भी आज फोकस में रहेगा। ओबेरॉय रियल्टी 16 मई के दिन बोर्ड की बैठक है, नतीजों के साथ कंपनी डिविडेंड और इक्विटी और दूसरे माध्यम से फंड जुटाने पर भी विचार करने वाली है, तो ओबेरॉय रियल्टी पे भी आप रखिए नजर। अदानी ग्रुप के स्टॉक भी आज फोकस में रहने वाले हैं, क्योंकि अदानी ग्रुप की जो तीन कंपनियां हैं वो एसबीटीआई लिस्ट से बाहर हो जाएगी। SBTI basically UN backed group है, ईएसजी की तरह होता है, तो यहाँ से तीन कंपनियां बाहर हो जाएगी, तो आज फिर से अदानी ग्रुप स्टॉक्स फोकस में रहने वाले। और लास्ट में इंडोस्टार कैपिटल, जहाँ पे रॉसी ब्लू इंडिया ने करीबन पॉइंट फोर सेवन परसेंट से अपनी हिस्सेदारी बढ़ाई है, six point four three lakh shares खरीदे 130 के भाव पर।
ओके, इंडोस्टार में आई थिंक लगातार दो दिनों से कुछ बड़ी ब्लॉक डील्स का एक्शन हो रहा है, नजर रखिए इस काउंटर पर भी और बाकी स्टॉक्स पर भी एक्शन आएगा। ब्रोकरेजेस क्या कह रही हैं ये भी जान लेते हैं। एफ I R morning आशीष, बताएं टॉप रिपोर्ट्स आज की।
गुड मॉर्निंग दीपांशु। सबसे पहले देखिए लुपिन यहाँ पर नतीजों का इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। मैक्वारी की तरफ से रिपोर्ट आई है लेकिन कोई भी बदलाव नहीं है। आउट परफॉर्म की रेटिंग को बरकरार रखा है। सात सौ छियालीस की क्लोजिंग, सात सौ नब्बे रुपये का टारगेट दे रहे हैं। लेकिन खास बात ये कह रहे हैं कि कामकाजी मुनाफा अगर आप देखें तो उनतीस परसेंट और पूरा मुनाफा अगर आप देखें तो तिरासी परसेंट के अनुमान से बेहतर देखने को मिला है। मार्जिन भी अच्छे हैं और आगे ग्रोथ के लेकर भी ये कॉन्फिडेंट है, लेकिन टारगेट प्राइस और रेटिंग में कोई भी बदलाव नहीं किया है। सिमिलर केस है अपोलो टायर्स में, यहाँ पर भी अगर आप देखें तो नतीजे आपको अच्छे लगेंगे, लेकिन मॉर्गन स्टैनली ने ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है। तीन सौ बयासी की क्लोजिंग, चार सौ रुपये का टारगेट है। ये मान रहे हैं कि स्टैंड अलोन बिजनेस अगर आप देखें तो इसने अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन यूरोप में ठीक ठाक ही प्रदर्शन है अनुमान के मुताबिक यहाँ पर रहा। सिटी खरीदारी की राय को बरकरार रखे और करंट मार्केट प्राइस से नीचे का लक्ष्य दे रहे तीन सौ पचहत्तर रुपये का।
इसके अलावा इंडसइंड बैंक यहाँ पर भी खास नजर रखनी है क्योंकि यूबीएस की तरफ से आ गया है अपग्रेड। पहले न्यूट्रल की राय थी, अब खरीदारी की राय है और लक्ष्य में भी अच्छी खासी बढ़ोतरी की गई है, 1250 से बढ़ाकर 1450 रुपये कर दिया, 1141 की क्लोजिंग है। और ये मान रहे कि लॉन्ग टर्म एवरेजेस जो वैल्यूएशन की है प्राइस टू बुक के लिहाज से, अब वो फाइव इयर्स के जो एवरेजेस से नीचे चल रही हैं, तो वैल्यूएशन अच्छी है और आगे जाके आर ओ एज में आपको भी इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। तो इंडसइंड बैंक पर यूबीएस बुलिश है।
ओके, ये है आपके लिए कुछ टॉप रिपोर्ट्स आज की। और कौन सी रिपोर्ट्स हैं आशीष?
दीपांशु, पिडिलाइट यहाँ पर सीएलएसए की तरफ से रिपोर्ट आई है, बिकवाली की राय को बरकरार रखा है, लेकिन जो टारगेट है उसे थोड़ा सा एडजस्ट किया है, 2000 से बढ़ाकर 2145 कर दिया। गोल्डमैन सैक्स बिकवाली की राय को बरकरार रखा और लक्ष्य जो है 2150 से बढ़ाकर 2250 कर दिया है। एमजीएल में भी कल बड़ा तेज रिएक्शन आपको देखने को मिला था, सीएलएसए खरीदारी की राय दे रहे हैं, लक्ष्य 1260 से बढ़ाकर 1330 रुपये कर दिया है। वहीं जेफरीज होल्ड की राय दे रहे हैं ग्यारह सौ रुपये के लक्ष्य के लिए और नोमुरा खरीदारी की राय दे रहे हैं बारह सौ पचानवे के लक्ष्य के लिए। यूपीएल पर भी देखें तो मॉर्गन स्टैनली ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखें, लक्ष्य नौ सौ बहत्तर से बढ़ाकर आठ सौ छप्पन, छः सौ चौरानवे की क्लोजिंग। और एसआरएफ यहाँ पर भी मॉर्गन स्टैनली ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखे हुए हैं, तीन हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये के लक्ष्य के लिए, दो हज़ार पाँच सौ अट्ठासी की क्लोजिंग है। जेफरीज ने होल्ड की राय दिया है, करंट मार्केट प्राइस से नीचे का लक्ष्य दिया है। जोमैटो पर इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है, ओएनडीसी को लेकर जो बस चल रहा है इसके बाद ये रिपोर्ट है, ये बैंक ऑफ अमेरिका की तरफ से, जहां पर न्यूट्रल की रेटिंग को बरकरार रखा है। इकसठ की क्लोजिंग, बहत्तर रुपए का टारगेट। और ये मान रहे कि ओएनडीसी से ज़्यादा बड़ा खतरा नहीं है क्योंकि इसके जो स्विगी और जोमैटो के हाई एंड यूजर्स हैं ये डिलीवरी टाइम को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं, प्राइस सेंसिटिव कम है, तो यहाँ पर फोकस रखेंगे। और गोदरेज कंज्यूमर यहाँ पर जेफरीज खरीदारी की राय को बरकरार रखे हैं बारह सौ के लक्ष्य के लिए।
ऐसी राय नुपुर और आशीष भी अरमान भी रखते हैं।
हम्म
हम्म
हाँ, बोले कि बहुत ज़्यादा फ़ायदा ओएनजीसी से है नहीं।
बहुत ज़्यादा नहीं है।
हम्म,
और कुछ कुछ लोगों को तो डिलीवरी में बहुत टाइम लगता है। एक किसी ने ट्विटर पर डाला डेढ़ घंटे लगे थे उनके ऑर्डर की डिलीवरी में।
हाँ हाँ, तो आई थिंक वो थोड़ा सा ओवर रिएक्शन था मार्केट का।
हाँ हम्म
कल जो जोमेटो छः सात परसेंट घटा या फिर दूसरे स्टॉक्स पे जो लग रहा था, स्विगी के भी वैल्यूएशन कम हुए, दोनों ही रीज़न एक साथ आ गए।
हम्म जी।
और हमने तो ये परसों ही कर दिया था, लेकिन कल बाकी सब जगह कल ये चलता हुआ दिख रहा था, तो शायद अभी इतना जल्दी खेल खत्म नहीं होगा।
हाँ, इमीडिएट इम्पैक्ट इतना बड़ा है वो शायद कम है।
हाँ हाँ, ये इंटरेस्टिंग चीज़ है। और आप ये बताएं, एसआरएफ पे कोई अपग्रेड नहीं आया, राइट?
हम्म
एसआरएफ पे, और आज इनका एक प्लांट की कॉस्ट भी बढ़ी है, वो भी खबर आई है।
कॉस्ट भी बड़ी है केपेक्स का।
थोड़ा ये है खबर। एनीवे चलिए, धन्यवाद। हो गई सारी और बाकी होगी होगी होगी।
सारी रिपोर्ट्स हो गई।
चलिए तो आइए अब वक्त है पिक ऑफ द डे का। गुड मॉर्निंग अमृतसर, शुरुआत करें, बताएं सर आपकी पिक ऑफ द डे.
Good morning Anil ji, good morning Deep. Pick of the day है ICICI Lombard general insurance. FY twenty three में जो ग्रॉस डायरेक्ट प्रीमियम इनकम था वो 21,000 करोड़ का था, 17% ग्रोथ दिखाया है जो इंडस्ट्री ग्रोथ से भी हायर है। Uh, एक मार्केट लीडर है प्राइवेट सेक्टर इंश्योरेंस स्पेस में और इनका मार्केट शेयर है करीब 8.2%, which is extremely good. Focus है हेल्थ इंश्योरेंस पर और यहाँ ग्रोथ दिखाया है करीब 31% का, which is higher than industry. Recently about 1,000 agency managers और 10,000 एजेंट्स रिक्रूट किए for retail health insurance channel. Return on equity करीब 20% का uh, रहा है लास्ट uh, करीब 4-5 साल से। एंड एफ वाई ट्वेंटी थ्री का जो पैट है, we have seen a 36% growth to 1,729 crore. Dividend करीब दस रुपए का था और pay out ratio is about 29%, which is also extremely good. Expected EPS for FY twenty five करीब 45 का है और मेरा टारगेट है एट थर्टी एक्स करीब 1350 का।
ओके, तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड ये है stock pick of the day के तौर पर। बंसल जी सुप्रभात, बताएं सर आपकी पसंद का शेयर।
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी, मेरी तो परेशानी अनिल जी खत्म नहीं हो रही है। सुबह अनिल जी वॉक पे था तो वहां पर अलग अलग पार्क में जाता हूँ, किसी ने मेरी पिक ऑफ द डे पहले प्रेडिक्ट कर ली थी, कहते जी आपकी डीवीज लैब होगी या टीसीएस होगा, और मैंने डीवीज चूज कर रखा था। सुबह अनिल जी थोड़ा जल्दी आके मैंने आईसीआईसीआई लोम्बार्ड लिया तो वो अमरीश सर ले गए। तो अनिल जी मैं भी अमरीश सर के साथ ही हूँ, उनके पीछे चलने में अनिल जी कोई संकोच नहीं है। तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड अनिल जी मेरा पिक ऑफ द डे 1080 का लगाना है स्टॉप लॉस, 1145 का है टारगेट। और अनिल जी यहाँ पर मैं एक ऐसा चैनल चेक शेयर कर रहा हूँ जो मेरे एजेंडा में नहीं था, अमरीश सर से इंस्पायर होकर शेयर कर रहा हूँ।
हम्म
अनिल जी जनरल इंश्योरेंस के अंदर best premium, best premium in the industry ICICI Lombard के हैं। अगर किसी को अपना होम इंश्योरेंस ये फायर का, अर्थक्वेक का, किसी भी नेचुरल कैलेमिटी का लेना होना, आईसीआईसीआई लोम्बार्ड से बेस्ट जो टर्म्स एंड कंडीशन है, प्रीमियम है, इंडस्ट्री में कोई भी उसके नियर बाई नहीं है। और मेरा पिक ऑफ द डे है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड अनिल जी।
ओके, तो आईसीआईसीआई लोम्बार्ड बंसल जी ने डिसाइड किया है कि वो अमरीश सर के पीछे पीछे चलेंगे और बंसल जी का ये डिसीजन बहुत ही सही है।
हम्म।
आ, अभी अमरीश सर के पीछे, बाकी दिन भर शो के दौरान कुणाल जी के पीछे, और घर पर तो आपको पता ही है किसके पीछे है। <laughs> तो बंसल जी ये पीछे पीछे चलने की जो आपकी परंपरा आपको मानसिक रूप से स्वस्थ चुस्त दुरुस्त रखती है, इसका पालन करते रहे।
हम्म।
आइए तैयार है कुणाल जी हमारे साथ। कुणाल जी सुप्रभात, बताएं sir pick of the day.
Anil ji प्रणाम, दीपांशु सुप्रभात। अनिल जी ये देखिए, पीछे चलने में और पीछे पड़ने में अनिल जी बहुत जमीन आसमान का फर्क होता है। तो पीछे चलना ठीक है अनिल जी, पीछे पड़ना बड़ी गलत बात है।
जी। तो बाकी सबके पीछे चलते हैं, कुणाल जी के पीछे पड़ते हैं।
पढ़ते रहे, ये ठीक है।
ये कुणाल जी ही महसूस कर सकते हैं जो अभी इनके शब्दों में निकला है। जी सर बिल्कुल पॉइंट नोटेड, बताएं सर।
अनिल जी खरीदारी की राय है और बहुत समय बाद ये स्टॉक मेरे रडार पर खरीदारी के लिए आया। स्टॉक का नाम है दीपक नाइट्राइट। चार्ट पर एक पैटर्न बना है जिसको राउंडिंग बॉटम पैटर्न कहते हैं और बिल्कुल परफेक्ट, मतलब जिस तरह का टेक्स्ट बुक में पैटर्न होता है बिल्कुल वैसा ही पैटर्न इसमें बन पड़ा है। तो मेरी राय में दीपक नाइट्राइट में खरीदारी करके चले। 1920 पर एक स्टॉप लॉस रख लें, 1920 पर पहला टारगेट होगा 2000 रुपए का, दूसरा टारगेट 2040 रुपए का। खरीदारी की राय है दीपक नाइट्राइट।
दीपक नाइट्राइट ये है वो स्टॉक जो खरीदारी करने की राय आपके लिए आती थी। तो बहुत दिनों बाद आपको ये पैटर्न दिखा है, तो बहुत दिन नहीं, मतलब आप ये समझ लीजिए ब्रॉडली तीन महीने बाद दिखा होगा।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि तीन महीने बाद रिजल्ट आ रहा है ना, <laughs> कल इसके नतीजे <laughs> गुरुवार को, तो नतीजों के पहले एक्शन में आने की तैयारी करता हुआ दीपक नाइट्राइट, ये राय आपके लिए खरीदारी की कुणाल जी की तरफ से।
हाँ।
हिमांशु जी सुप्रभात, बताएं sir pick of the day.
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीप। अ, अनिल जी आगरा से आप सभी को गुड मॉर्निंग। पहले तो आ,
अरे वाह, आ, आगरा सब ठीक ठाक है सर?
ठीक। <laughs> जी अनिल जी, बहुत पहले इस तरह का मजाक किया जाता था जब कोई आगरा के बारे में बोलता था तो।
सर हम तो पुराने जमाने के आदमी है, तो हमारा तो अभी भी वही चलता है। <laughs> तो आगरा मतलब
अनिल जी आपके साथ हैं तो सब ठीक ठाक ही है।
आगरा में नहीं नहीं आपका तो हमें पता है, हम आगरा का पूछ रहे थे। जी सर बताएं pick of the day.
Pick of the day रहेगी अनिल जी एयू बैंक, जो कल मैंने क्लोजिंग शो में भी कवर किया था। आ, मुझे लगता है कि यहाँ पर जिस तरह का एक रेंज में से ब्रेकआउट टुवर्ड्स द क्लोज कल देखने को मिला है, ये स्टॉक एक बड़े समय की कंसोलिडेशन से निकलने के लिए तैयार है। फ्यूचर्स में लगभग छह सौ छियानवे रुपए के आसपास का क्लोज है, तो 690 के नीचे का स्टॉप लॉस लगाएं। 725 और 732 रुपए के दो टारगेट्स के लिए एयू बैंक के फ्यूचर्स में खरीदारी करके चलने की सलाह है।
के तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक और जयपुर का बैंक, और इससे जयपुर से मुझे जैन साहब भी याद आ गए।
हम्म।
जैन साहब भी हमेशा लोकेशन कर्टसी दे देते हैं जहाँ भी पहुँचे, तो जैन साहब से इंस्पायर होके हमारे हिमांशु जी पहुँच चुके हैं आगरा और वहाँ से शो करते हुए आज 725 732 के टारगेट के लिए।
हाँ। हम्म।
और ये अच्छी बात है, देखिए हमारे सारे एक्सपर्ट्स की कि कहीं भी ट्रैवल कर रहे हो, कुछ भी काम से हो, लेकिन समय निकाल कर शो के लिए बिल्कुल आते हैं और जिम्मेदारी समझकर, कमिटमेंट समझकर, रियली ये अच्छी बात है।
शो के लिए आ जाते हैं, बिल्कुल कमिटमेंट होता है।
जी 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 हिमांशु जी
अनिल जी, ये तो कल बंसल जी ने देखिए जून में शो करना है और उसके लिए पहले ही उन्होंने कल फील्डिंग लगा दी थी कि मैं जून में जयपुर ट्रैवल करूंगा और वहां से शो करूंगा। <laughs> तब कल डिसाइड कर दिया था कि जब मैं शो करूंगा तो बता दूंगा कि चेंज ऑफ लोकेशन है।
ठीक बात है, बिल्कुल सही है। तो लोकेशन बदल बदल कर भी काम करते रहे, ये अच्छी बात है। आइए सुमित जी है तैयार। सुमित जी, सुमित जी भी घर से शो करते दिख रहे हैं, ऐसा लग रहा है पर्दों के रंग से तो ऐसा ही नजर आ रहा है।
हम्म। घर पे ही लग रहे हैं। हाँ।
जी जी सुमित जी, क्या आज ऑफिस गए नहीं?
जी बिल्कुल अनिल जी, आज मेरा अभी देखेंगे तो थोड़ा गला वाला भी खराब है, थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं है, तो मैंने सोचा घर से आज मैनेज करते हैं।
नहीं नहीं, चलिए अच्छी बात है, थोड़ा आप आराम भी दें। और थोड़ा हम आपके गले को आराम देने के लिए थोड़ा डीप सवाल वाल हाँ हाँ मतलब जो उनकी मर्जी उतना ही बोले।
हम्म कम <laughs> उतना ही करेंगे।
हाँ उनका बिगुल है तो फिर देखो उनका गला खराब हो तो उनकी जिम्मेदारी।
हाँ हम अपनी तरफ से नहीं।
हम तीन चार सवाल पूछे बाद में बोले कि आपने ज़्यादा बुलवा दिया तो वो नहीं होना चाहिए।
डन सर, अंडरस्टूड,
हाँ वी आर ऑन. <laughs> जी जी पूरी हेल्प करें।
पूरी हेल्प करेंगे।
जी सर बताएं।
नहीं नहीं अनिल जी, कोई दिक्कत नहीं है, जितने चाहिए उतने सवाल आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
जी जी सर, सुमित जी बताएं पिक ऑफ द डे.
जी जी Anil ji, pick of the day के तौर पे अनिल जी, डाबर चार्ट्स पे बढ़िया दिख रहा है। डाबर के अंदर यहाँ से ऊपर का मूव देखने को मिलना चाहिए। 508 रुपए का इसके अंदर नीचे में सपोर्ट है, 508 के स्टॉप लॉस से खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। ऊपर में टारगेट पहला 528 का, दूसरा टारगेट 535 का। तो डाबर के अंदर रिबाउंड के सिग्नल मिल रहे हैं, लोअर लेवल से एक दो दिन से बाउंस बैक देखने को मिला है, तो स्टॉक के अंदर यहाँ से पुल बैक देखने को मिलना चाहिए। 508 के स्टॉप लॉस से खरीदारी करें 528, 535 के टारगेट्स के लिए।
ओके, तो ये है आपके लिए डाबर, जहां पर आपको रखनी है नज़र। स्टॉक थोड़ी पिटाई हुई थी नंबर्स के बाद, बट अब लग रहा है कि शायद थोड़े बाउंस बैक के लिए तैयार हो सकता है ये काउंटर। आइए कुछ और काउंटर्स पर भी बात कर ली जाए और देखते हैं कि किस तरह का मूव आपको आते हुए दिख सकता है। आ, कई सारे स्टॉक्स के अपडेट्स भी आपको आते हुए दिखे हैं। आ, कल के नतीजों के बाद आज भी रिएक्शन होगा। एसआरएफ क्योंकि क्योंकि बात निकली थी, एक बार अमरीश सर से एसआरएफ पर भी राय लेना चाहूँगा। अमरीश सर, टेक्सटाइल बिजनेस की कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रही थी, उसकी वजह से थोड़ा दबाव आया। केमिकल बिजनेस फिर भी इनका ठीक ठाक था। एसआरएफ पर कोई आपकी राय? और ये जो नया एल्यूमिनियम फॉइल सेटअप लगा रहे हैं, वहाँ पर जो केपेक्स था वो 425 करोड़ से बढ़कर अब 530 करोड़ का हो गया। तीन चार फैक्टर्स हैं सर एसआरएफ के लिए, आपकी राय इस स्टॉक पर?
थोड़ा बहुत नेगेटिव है, केपेक्स भी बढ़ रहा है विच इज़ आल्सो नेगेटिव, और जो केमिकल बिजनेस का जो मार्जिन्स है, I mean it should have been higher than what they have reported. तो मुझे लगता है कि थोड़ा सा दबाव रह सकता है, but I think if there is a correction of about 10 to 15% in this stock, नीचे के लेवल पे I think one could look at buying from a longer term perspective, पर अभी इस लेवल पे लेना नहीं चाहिए।
नहीं चाहिए एसआरएफ। देखते हैं इस पर आपको कैसा मूव आज आते हुए दिखता है, बट इंटरेस्टिंग काउंटर है। और कल की मूव के बाद देखते हैं आज कैसा फॉलो ऑन एक्शन रहेगा। शिपिंग कॉर्पोरेशन, बंसल जी जरा इसके चार्ट्स देखें, अच्छी परफॉर्मेंस है, 8% आय बढ़ी है, बट ऑपरेशनली काफ़ी मजबूत है। 42% एबिटा बढ़ा है, मार्जिन 25% के ऑलमोस्ट 33% हो गए हैं, मुनाफा भी ढाई गुना बढ़कर आए। चार्ट्स क्या कहते हैं sir shipping corporation?
Deepanshu, charts extremely positive है, कंसोलिडेशन पे चल रहा है, 94 रुपीस के अराउंड है, 89 रुपीस का ऑन अ क्लोजिंग बेसिस मुझे लगता है स्टॉप लॉस लगा के इसको बाय एंड होल्ड करना चाहिए। 89 का क्लोजिंग बेसिस का स्टॉप लॉस लगाना चाहिए और एज ऑफ नाउ 115 का लक्ष्य दिमाग में रखना चाहिए। 115 है तब इसको रिव्यू करना है, बेचना नहीं है, बट एक ओवरवेट खरीदारी की राय है on shipping corporation of India.
बिल्कुल, तो शिपिंग कॉर्पोरेशन कल वैसे कमजोर बंद हुआ था, बट अदरवाइज नंबर्स अच्छे हैं और चार्ट्स पर भी पॉजिटिव व्यू ही आ रहा है।